चांदपुर में शिव मंदिर से पूजा करके लौट रहे एक शिव भक्त पर गुलदार ने किया हमला, मुश्किल से बचाई जान। गुलदार के आतंक से क्षेत्र में भय व्याप्त। दरअसल चांदपुर नगर के समीप ग्राम स्याऊ स्थित झारखंड शिव मंदिर पर श्रावण मास में शिव भक्तों का तांता लगा रहता है। इस वर्ष श्रावण मास में अधिक मास है, इसलिए दो महीने तक श्रावण मास रहेगा। अधिक मास होने के कारण श्रावण मास में श्रद्धालु प्रातः सवेरे से देर रात्रि तक मंदिर पर पूजा करने के लिए आते हैं। स्याऊ निवासी राय बहादुर के पुत्र हर्षित मंदिर से पूजा करके लौट रहा था, तभी रास्ते में अचानक मादा गुलदार मिल गई। गुलदार को देखकर हर्षित के होश उड़ गए। हर्षित कुछ समझ पाता वह गुलदार से बचने के लिए अपनी स्कूटी को वापस घुमाने लगा, तभी स्कूटी फिसल कर गिर गई। तेज आवाज से मादा गुलदार पीछे हट गई तथा भाग गई। स्थानीय लोगों का कहना है कि ग्राम स्याऊ के निकट ग्राम शेखुपुरा के जंगल में मादा गुलदार ने दो शावकों को जन्म दिया है, जिनको ग्रामीणों ने जंगल में देखा है। इसी वजह से मादा गुलदार आसपास क्षेत्र में घूम रही है। हर्षित के परिजनों ने इस घटना में मौत के मुंह से निकलकर आने पर भगवान शिव की कृपा बताई है। उन्होंने कहा है कि हर्षित भगवान शिव का भक्त है, वह प्रतिदिन पूजा करने मंदिर पर जाता है। भगवान शंकर ने ही इसकी रक्षा की है। गुलदार के आतंक से क्षेत्र में भय व्याप्त है। चांदपुर से अजय कुमार कौशिक की रिपोर्ट।
मैं झारखंडी शिव मंदिर से वापसी आ रहा था। वापसी आते हुए कदम का पेड़ है, कदम के पेड़ थोड़ा सा आगे मुझे गुलदार मिला। वो सीधा जाता, उसे देख के मैं नीचे स्याऊ में एक रोड जा रही है, मैं उस रोड पर हो गया। जैसे ही रोड से थोड़ा सा आगे बढ़ा, मैंने पीछे मुड़ के देखा, गुलदार मेरे पीछे पीछे था। जैसे मैं बाइक थोड़ी स्पीड तेज चली, गुलदार फिर भी मेरे पीछे था। आगे जाके एक मंदिर कोई कच्चा रास्ता जा रहा है, कच्चा रास्ते पर जैसे मैं हुआ वहाँ आगे कीचड़ थी और बाइक स्लिप हो गई। बाइक स्लिप होकर मैं गिर गया। तो वो हल्का हमला, मुझे थोड़ा हमला करा, वो सीधा निकल गया फिर।